क्या आप लोग को भी BIM Professional बनना है या आपको अपना कैरियर जो है वो BIM के अंदर देखना है क्या आप एक Architect हो, Civil Engineer हो या फिर आप एक MEP Engineer हो तो अगर आपको अपना कैरियर BIM के अंदर देखना है तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हो मैं इस वीडियो में आप लोग को तीन मेजर स्टेप्स बताऊंगा जिनको की फॉलो करके आप एक BIM Professional बन सकते हो So without getting any further delay, let's get started with this वीडियो सबसे पहला स्टेप, Learn BIM Software and Get a Job as a Fresher मतलब कि आपको एक Software सीखना है और उसके बेश पर आपको एक जॉब लेनी है As a Fresher in BIM Firms Only इसके लिए क्या करना पड़ता है, कुछ उसके उपर बात कर लेते हैं वैसे तो although मैंने इसके उपर already एक वीडियो बना रखी है अपनी आप चाहें तो मेरे i-button पर क्लिक करके देख सकते हैं लेकिन उसका कुछ brief out कर देता हूँ मैं इस वीडियो में क्योंकि आप लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो step 1 होने वाला है जिसमें कि आपको learn करना पड़ता है कुछ software को 3 types की categories होती हैं जिनको कि आपको देखना पड़ता है सबसे पहनी category जो आती है वो आता है आपका कि आपको modeling software आना चाहिए 3D modeling software आना चाहिए जिसमें कि हम BIM के अंदर consider करते हैं कि आपको Revit आना चाहिए alternatives हैं आप चाहें तो Archicad सीख सकते हैं लेकिन major जो priority रहेगी वो Revit की तरफ रहेगी second category जो है उसमें आप लोगों सीखना पड़ता है coordinate software coordinate software में आता है हमारा nevish work अगर आप nevish work नहीं भी सीखेंगे फिर भी चलेगा लेकिन पता तो होना चाहिए कि हाँ coordinate software में आपको nevish work का एक overview पता रहना चाहिए और यहाँ पर तीसरी category जो आती है वो है हमारी visualizing software की visualizing software भही rendering वाले software rendering software में आप सीख सकते हैं landscape को वैसे alternative में आप वीरे भी सीख सकते हैं और other third party भी सीख सकते हैं लेकिन मेरी जो priority रहेगी वो landscape की तरफ रहेगी क्योंकि बाहर के industry में जो है वो landscape ज़्यादा चलता है in BIM industry यह था हमारा पहला step कि आपको यह तीन software जो है वो एक बार overview देखना है लेकिन इन में से अगर आपको कोई सीखना है तो वो है आपका Revit आपको modeling software सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है modeling software में आपको Revit architecture और Revit structure सीखना जरूरी है wait hold on हम इसके उपर last में बात करेंगे कि आप यह कहां से सीख सकते हो वो भी free of cost अब बात करते हैं हम कि जब आप यह software सीख लोगे Revit architecture और Revit structure उसके बाद आपको एक job लेनी होती है आप as a fresher आप कहीं पर job ले सकते हो या किसी के साथ coordination में काम कर सकते हो अगर मैं आप लोग को मेरे अपने known में example बताऊं तो pinnacle है beam industry की तो pinnacle ने हमारे ही university से हमारे ही batchmates में से almost 10 से 15 बच्चों को जो है वो उठा के direct placement ले लिया था तो वो ऐसे fresher उनको ले के गए उनको सिखाया और उनसे काम करवाया आप चाहे तो ये भी कर सकते हैं जैसे कि मेरे अगर मैं दूसरे friends का example दूँ तो उन्होंने क्या किया था कि उन्होंने ऐसे काम भी कर लिया अब इससे profit क्या हुआ कि उनके पास वो project देखने को और exposure मिल गया so main जो concern है वो है हमारा exposure लेना चाहे आप job से लीजे चाहे आप खुद की freelancing project उठा की लीजे चाहे आप किसी के साथ collaborate करके लीजे या खुद के firm भोलके खुद ही आप as a BIM modeler आप काम कर सकते हैं लेकिन the main concern इस कि आपको exposure लेना पड़ेगा so यह था हमारा first step जिसमें की बहुत obvious था कि आप लोगको एक software सीखना है और उस software को strength बनाते वे आपको job लेनी है जो की BIM industry के अंदर होने वाला है चाहे आप freelancing के लिए कीजिए चाहे आप job के लिए कीजिए लेकिन आपको exposure लेना है अब यहाँ पर बात करते है step 2 की step 2 में आता है build a portfolio build a portfolio का मतलब क्या है जितने भी आपने exposure लिये जितने भी आपने software सीखे और जितने भी आप detail या exposure या जितने भी project पर आपने काम किया है उन सब को compile करके आपको एक portfolio बनाना पड़ेगा ताकि जब आप उसको किसी को दिखाओ तो उसको समझ में आए कि हाँ आपने really में BIM project पर काम किया है लेकिन हाँ उस portfolio में आप लोग construction documentation कैसे करते हैं वो mention करना मत भूलेगा क्या होता है construction documentation करना construction documentation करने का मतलब होता है कि देखिए construction तो हर जगे ही होता है लेकिन BIM में क्या फरक है कि BIM में हम हर चीज़ का data रखते हैं documentation करते हैं वो documentation की जलक जो है आपके portfolio में दिखनी चाहिए कि आपको थोड़ा बहुत basic पता है क्यूंकि अब आप एक exposure ले चुके हो आप step first कर चुके हो तो आप step second में हो तो आपको ज़लक दिखनी चाहिए कि आपको exposure है आपको BIM की knowledge है आपको softwares आते हैं और आपको साथी साथ documentation कैसे करते हैं उसका भी basic आपको knowledge है step three पे आने से पहले हम ये समझ लेते हैं कि आखिर students जो है या जो architects है या जो professionals हैं वो आखिर BIM केरियर में switch करते क्यों हैं तो अगर basic overview की बात करूँ तो सबसे पहला reason आप जानते ही है money की वज़से, पैसे की वज़से यहाँ पे salary आपको ज़ादा देखने को मिलती है दूसा reason जो है architecture और engineering के competitively ये जो BIM industry है वो ज़ादा regulate है architecture तो आप कहें सकते हो कि unregulatory में आती है अभी उतने अच्छे से organized नहीं है लेकिन हाँ BIM organized है BIM regulated है और साथिसा गर मैं बात करूँ तो इंडिया में तो booming है लेकिन बाहर के countries के अगर बात करें तो वहाँ पर mandatory है मतलब कि वहाँ पर mandatory का मतलब है कि compulsory है करना ही करना है BIM के थू ही आपको सारे काम करने है और इन सब topics से related मैंने अपने part 4 में बात की है जहाँ पर मैंने आपको बताया है कि कौन कौन सी countries में mandatory है और क्या इसका future होने वाला है आप चाहे तो उसको भी check out कर सकते है उपर आई बटन में मैं आपको उसकी वीडियो का link दे दूँगा सो बात करते है है हमारे regulatory body के साथ-साथ आपको यहाँ पर देखने को मिलता है कि आपको यहाँ पर sudden hike, sudden peak भी मिलती है salary में साथ-साथ आपका एक future growth रहता है और अगर आप बाहर जाना चाते हैं abroad में काम करना चाते हैं तो क्यूंकि इंडिया में booming है लेकिन बाहर mandatory है तो बाहर आपकी easily job लग जाएगी आपका work exposure भी अच्छा रहेगा और आप एक technical background में चले जाएंगे architecture से उठके इसलिए जो students हैं या जो professionals हैं वो BIM career में switch करते हैं और कहीं न कहीं BIM जो है वो future भी है इसलिए कुछ सोच समझके ही बहुत सारे लोग जो है वो अपना career switch कर रहे हैं BIM industry में जाके अब बात करते हैं हमारे step 3 की तरफ step 3 में हम सीखेंगे certified होना certified होना मतलब देखें बहुत सारे ऐसे आप कह सकते हो कि companies हैं जो कि आपको certification देती है अब क्योंकि BIM जो है वो एक regularized, organized एक industry है तो वहाँ पर certification का, वहाँ पर आपके degree का और वहाँ पर आपके exposure और experience का बहुत ही importance रहता है architecture में तो फिर भी उतना नहीं रहता है क्योंकि अगर मान लिए आप 10 साल experience है और आप architecture में जाके किसी के पास बोलेंगे कि मुझे job चाहिए, मैं 10 साल experience मुझे इतनी salary चाहिए so might be possible वो नहीं दे पाए लेकिन BIM industry क्योंकि organized है, पूरी एक industry है, पूरी company है और बाहर के देशों में mandatory है तो यहाँ पर यह है कि आपके experience और आपके skills के according ही आपको salary मिल जाती है बहुत असानी से और career growth और आप कह सकते हैं कि future में scalability बहुत ज़ादा है BIM के अंदर, तो अगर यहाँ पर बात करें तो क्योंकि यह regularized और organized है तो आपको certification जरूर से काम आएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर certification लेना भी एक तरीके से कह सकते हैं कि वैसे mandatory तो नहीं है, लेकिन आप आप से मान के चलिए कि mandatory है और आपको certification ले लेना चाहिए generally, जिन तीन certification को मैं जानता हूँ, मैं उनके बारे में आपको बता जिता हूँ बाकी आप खुद से भी research कर सकते हैं जिसमें सबसे पहला आता है ACP, ACP का full form है Autodesk Certified Professional तो Autodesk वाले जो है, वो फुद से certificate दे रहे हैं अगर आप उनकी website पर जाके चेक आउट करेंगे वो खुद से आपको certificate पोगारें भी कैसे देते हैं यह certification इसके ओपर बात कर लेते हैं तो आपको exam देने होते हैं और monit hm스 ke थु ही आपको certification पो प्रॉइड कर देते हैं क्योंकि आपने already step 1 और step 2 complete कर लिया है अब अब certification की तरफ है तो अब आप as a BIM professional काम कर सकते हैं अब अगर हम अपने दूसरे certification की बात करें तो वो है BSPC BSPC का full form है Building Smart Professional Certifications इसमें भी ये भी एक regulatory body है international body है जो की आप लोग को provide करती है certificate exams देने के बाद और यहाँ पर third number पे जो आता है BIM level 2 certification ये BIS group है वो provide करते हैं आप इनके website पे जाके checkout कर सकते हो तो ये तीन certification बहुत ही common है और well-known है क्योंकि इन तीनों companies को और इन तीनों की certification आपको हर BIM industry में generally जो है वो accept कर ली जाती है आप जरूर से certified हो सकते हैं बस आपको exam की fees देनी पड़ती है exam देना है और आपका काम हो जाएगा और आपको certifications मिल जाएगा So I hope so कि आपको ये video समझ में आई होगी और आपको पूरा एक model पता चला होगा कि किस तरीके से आप एक BIM professional बन सकते हैं BIM industry के अंदर जाके और अपना career इसमें बना के So यहाँ पर आपको कहीं जाने की जरुद नहीं है मैं आपको दो video recommended कर रहा हूँ उपर वाली जो video है वो मैंने आपको BIM के detail में बताया है कि LOD क्या होता है LOD 300, 400, 500 क्या होता है कौन सी companies में mandatory हैं ये सारी चीज़े बताई है और ये नीचे वाली जो video है ये मैंने कुछ आप लोगों लिए अलग रखा है कि अगर आप लोगों computer की knowledge लेनी है अपने PC के बारे में configurations के बार में knowledge लेनी है कौन से part important होते हैं और कौन से part को आपको लेना चाहिए थोड़ा overview जानना है ना अपने laptop और अपनी machine के बारे में तो ये वीडियो एक बार चेक आउट जरूर कीजेगा सो मिलते हैं फिर किसी एक next वीडियो में till then bye bye अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगिए तो please एक अच्छा सा प्यारा सा comment कर दीजे कि हाँ आपको एक information मिली है और कोई भी अगर आपको doubt है या कोई भी question या कोई भी related topic आपको चाहिए तो आप नीचे comment down कर सकते हैं मैं हर एक comment को पढ़ता हूँ